दोस्तों, आज हम उगाने वाले हैं. कुछ इस तरह का करेले का पौधा तो सबसे पहले, हमें एक कटी हुई बोरी लेंगे और उसको टायर का माप का काट कर टायर में उसे चिपका देंगे. उसके बाद बोरी में छेद करके टायर को काट लेंगे और एक बोतल में छेद करके टायर के बिच में उसे रख देंगे फिर टायर में मिट्टी भरकर उपर से मूंग फली का चिलका उसमें डाल देंगे और उसे मिट्टी से ढख देंगे उसके बाद करैले के पौधों को टायर में लगा कर उसमें बांस की डंडी लगा देंगे और उनके बीच में लोहे की रिंग लगाकर बांध देंगे और कुछ इस प्रकार का मचान बनाकर तयार कर देंगे फिर मचान में रस्सी लगाकर पौधे में उसे बांध देंगे और वेस्ट पड़े सबजियों और फलों के छिलकों में बियर मिलाकर डिब्बे में उसे डाल उसके बाद 20 दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे पौधे मचान पर फैल चुके हैं और अब हम डब्बे में जैविक खाद डाल कर उसमें पानी भर देंगे फिर हम 28 दिन बाद एक फुल तोड़ कर पौधों में पौलिनेशन कर देंगे और 35 दिन बाद हम पौधों पर कीट नाशक दवा का छिड़काव कर देंगे उसके बाद 42 दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे पौधों में करैले लग कर तयार हैं